अब ही हम लोग देखेंगे अपना 2BSK का फ्लाइट जो पच्पन गेज में बना हुआ है और इस फ्लाइट का बेस पार्ट है इसका इंटेरियर और इसकी लोकेशन ऐसी लोकेशन आपने 2BSK में बहुत ही कम देखी होगी तो बने रहे हैं हमारे साथ नमस्कार मैं मुकेश कुमार स्वागत करता हूँ अपने चैनल सानवी स्टिट इंडिया प्राइट लिमिटेड पे जो फ्लाइट हम 2BSK में भी देखने वाले हैं कार पार्किंग के साथ बहुत ही बहतरीन इंटेर के साथ बहुत अच्छा स्पेस निकाला गया है और मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको ये फ्लाइट देखने के बाद बहुत अच्छा फील होगा बिकर पच्पन गज में जिस तरह के इसमें इंटेर बनाए गया है और जिस तरह का स्पेस निकाला गया है कमाल का तो चलिए हमेशा की तरह देख लेते हैं अपने बिल्डिंग के फ्रन्ट अलिवेशन फिर पार्किंग फिर आएंगे हम लोग अपने फ्लाइट के अंदर कर दो चलिए प्लाइट के अपने फिर आएंगे हमेशा आएंगे हमेशा आएंगे हमेशा अपने निकाला गया है के हम अपने फ्लाट के एंट्री के तरफ जैसे एंट्री पॉरichtig प्रेसेदी में तो सबसे पहले आईन गेटिबलवी यहां पर दिया गया है उसके बाद है कि जैसे ही हम लोग अपने फ्लाट में entry ले रहे हैं, तो यह आपको drawing area है, जैसा मैं हमें सा overview देता हूं अपने फ्लाइट का, वो मैं दिखाता हूं, यहाँ आपको drawing room मिल जाता है, एक washroom आपको यहाँ मिल जाते हैं, उसके बाद यहाँ एक master bedroom मिलता है, इसके साथ आपके balcony है और बहुत अच्छा space निकाल लगया है washing machine के लिए यह आपको kitchen मिल जाता है और एक bedroom आपको इस तरफ मिल जाता है ड्राइंग रूम के बारे में मैं बताता हूँ यह पूरा space आपको drawing का मिलता है यहां से आप जोई space देख पा रहे हैं इल टाइप में आपका sofa जाएगा बीच में आपके comfortable आ जाएंगे इस तरह का यहां पर यह बहुत ही decent और premium look का wall paper लगाया गया है और यह decoration के लिए यहां प decorate कर सकते हैं बहुत ही खुबसूरा design और इसी के साथ उपर night lamp दिया गया है और उसके बाद जो design उपर false link की और जो जिस तरह से उपर decoration किया गया है बहुत ही जबरदस्त जूमर के साथ आपको यह flat बहुत बढ़िया मिल रहा है यहां जूमर भी लगाये गये हैं जो bluetooth enable है इस तरह से आप light भी change कर सकते हैं यह हमने sample flat बनाया है और उसके बाद अगर मैं दिखाऊ हूं इसको वह चुकिए आपका drawing room है तो बहुत अच्छा दीखे इसलिए इस तरह के यहां पे सिंड़ी भी लगाए गये हैं और साथ में जब यहां आपका sofa का placement आएगा तो entertainment के लिए आपको TV की जरूरत होती है उसके लिए बहुत एक खुबसुरे TV पहने तो आपको दिखाए आशिस और एक चीज़ में ध्यान दिलवाओंगा साथ में यह switch जितने भी इसमें यूज किये गये हैं एक बार close करके दिखाएएगा switch भी सारे जो brand है वो flips यूज किये गये हैं यहां भी आपको इस तरह के design मिल जाते हैं उपर भी इस तरह का आपको design मिलता है यहां ड्रॉर दिये गया है और कुछ अगर decorate करना चाहते हैं उसके लिए यहां भी आपको space दिया गया है इसके साथ आपको यह washroom मिलता है आशिस दिखाएंगे एक बार आपको washroom फिर मैं description कि इसमें इंडियन सीट लगाया गया है क्लाइन के गॉर्डिंग उन्होंने बोला था इंडियन सीट लगाने के लिए इसमें इंडियन सीट है अगर आप ध्यान देंगे तो जितनी चीज होनी चाहिए बाथरूम में वो सारी चीज़े इसमें दिखें यहां आपको सूप फोल्डिर मिल जाता है यहां डाइवर्टर लगाए गया है होट और कोल वोटर के लिए एक ही टैप से आएगा दो टैप के जरूरत नहीं होगी य और यह फ्रक्लूस करिया है यह पूरा आपको जो स्लॉक्स बनाए गया है इसमें आप बाथरूम का जो स्टफ है वो आप रख सकते हैं उपर आपको शावर दिया गया है साथ में फैंसी लाइट दी गई है और यहां अगें जो आप इसे टावल वोल्डर भी यूज कर सकत हैं तो यहां से मैं दिखाऊंगा अपना जो फॉर्स बेर्डूम है वो आई है यह हमारा फॉर्स बेर्डूम है इसकी फ्लोरिंग भी आप देखें वेट्रिफाइट आइस की की गई है और वेंटिलेशन से शुरू करते हैं विंड़ो यहां यहां वेंटिलेशन के लिए विंड़ो दी गई है इसी के साथ आपको बाहर बैलकनी मिलती है साथ में सींद्री लगाई गई है उपर आपको नाइट लाम मिल जाता है और यहां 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 आपको वर्डॉप मिल ज रहे हैं और अगर मैं डिजाइन दिखा हूं उपर की तो देखें बहुत एक खुबसूरा डिजाइन अगें ब्यूटिफिल इंटेडियर के साथ यह फ्लाट आपको मिलता है टू भी इसके का पच्छपन गजब में बना हुआ उसके बाद टीवी पैनल भी देखिए आप बहुत कम टीवी पैनल इस तरह का देखने को मिलेगा आपको इस तरह के टीवी पैनल यहां पर बनाया गया है कुछ अलग किया गया है यहां पर आपका जो टीवी है जो एलीडे आप यूज़ करते हैं वो आजाएगा इसी के साथ यह हमारी balcony है balcony में भी आपको यह जो iron door है वो लगा के हम लोग दे रहे हैं balcony का मैं best पार दिखाता हूँ आपको यह देखिए यह जो space आपको दिया गया है यह washing machine के लिए अलग से आपको space यहाँ पे मिल जाता है यहां वोस्विसन लगाए गए हैं और वोस्विसन के साथ भी आपको सूप फोल्डर मिल जाता है टाप है फिर यहां पर जो बॉटल दी गए उसमें आप लिक्विड रेक सकते हैं और यह अच्छा स्पेस अभी बैलकेनी में टफन ग्लास लगने है दोड का भी आप है बहुत ही खुबसूरत बनाया गया है यहां पर आपको पूरा फ्रेज का स्पेस मिलता है और साथ में यह जो डेकोरेटेड आइटम दिये गए हैं यह डेकोरेशन के लिए जो साथे स्लॉट्स बनाया गया है आशी इस वर क्लोज करिए बहुत पॉजिटिव वर्क्स आएगी जब आप एंट्री मारेंगे अपने किचिन में डिजाइन दिखाएं पूरा आप बीच में यहां पर एक आपको फैंसी लाइट बिल जाती है और वेंटिलेटेड किचिन जैसे हम एंट्री लेते हैं यहां पर तो सामने आपको यहां पर आपको मिल जा रहा है अगर खाली सिलिंडर रखना चाहते हैं तो उसके लिए पूरा कॉर्णर दिया गया है जो भी आपका बड़ा कंटेनर है वो इसमें आज आएगा यहां इसको क्लोज करें यहां जब यूटेंसिल क्लीन करते हैं तो उपर रखने के लिए यह सारा एस्पेस बनाया गया है और साथ में किचेन में खुबसूरत वाइप साएं आप यह भी देखिए यहां से सिंद्रिस तरग की लगाई गया है और सारे स्मॉल लाइट्स ताकि आपके आइज पर रहसनी ना आ है और इसके साथ यह आपको अगें इस पेस मिलता है और यहां भी आपको एस पेस मिलता है अगर मैं उपर के डिजाइन दिखा हूँ तो इस तरह आपको डिजाइन मिलता है और किचेन में जो उड़का काम किया गया है यह सारे स्लॉस एपर क्लोज करिया सिस इसको इस तरह से उपर तक बनाएं गया है बहुत एक खूबसूरत किचेन 2BHK में जेनरली इस तरह का किचेन आपको देखने को रेर टू रेरेस्ट है कि आपको मिले हलाकि 3BHK, 4BHK हम लोग इस तरह के फ्लैस बनाते हैं बट 2BHK में इस तरह का सांदार और कमाल का और प्रीमियम का इंटिरियर बहुत कम देखने को मिलेगा चलिए हम चलते हैं अपने सेकेंड बेडरूम में इस बेडरूम का जो बेस्ट पार्ट है अगें इंटियर और इसका फुल वाट्रॉप आप देखें जिस तरह से वाट्रॉप बनाए गया है सबसे पहले आशी स्वा क्लूज करके इसारा दिखाए आप यह वाट्रॉप जिस तरह का बनाए गया एक खुबसूरत डिजाइन कि यहा एगर मैं दिखाऊं तो अंदर में दिशन धीया गया है यह आपको द्रेसिक मिल जाता है इसके बाद यहाफ इसे क्लोज करें अगें आपको इस तरह इस पेस मिल जाता है फिर इधर भी आपको इस पेस मिलता है यहां सेल्फ भी दिये गया है और यहां भी आपको स्पेस मिल जाता है नीचे भी कैबिनेट्स बनाए गए है इस तरह के कैबिनेट्स आपको मिलते हैं और यहां भी आपको कैबिनेट्स मिल जा रहा है चुकि यहां आपको वार्डॉप मिलता है इधर आपका बेट आ जाएगा और बेट के लिए टीवी लगाने के लिए जो स्पेस है इस तरह का यहां पे जो टीवी पैनल है वो बनाया गया है जो आटिफिसल ग्रास है वो इसके उपर पेस्ट कर दिये गया है यहां आपको चूरती का काफी ध्यान रखा गया है इसमें यहां आपको इस तरह के वोल पेपर मिल जाते हैं साथ में यहां सीनरी लगाई गई है यह आपको नाइट लैंब मिलता है और उपर अगेन एक डिसेंट लुक में फॉल सिलिंग के डिजाइन जिसमें कॉब लाइट और एली ल पर लगा सकते हैं यह सापक का एरिया है अगर मैं इस फ्लैट की बात करूं तो जहां यह फ्लैट है जो इसकी लोकेशन है वो मुहन गार्डेन है जो द्वार का मोर मेटर से तकरीबन आधी किलोमेटर की दूरी पर आपको मिल जाता है इसका जो प्राइस हम लोग ने रखा है इसके लोकेशन के हिसाब से इसके इंटियर के हिसाब से और जिस तरह से स्पेस निकाला गया है पच्पन गज में उस हिसाब से 25 लाक रूपीज कार पारकिंग के साथ यह फ्लैट आपको मिलता है तो फ्रेंड कभी आप फ्लैट देखने आना चाहते हैं तो मोस्ट बिलक पानी यहां अभिलीबल है इस फ्लै फ्लैट के बारे में कुछ और भी इंफमेशन अगर आपको चाहिए तो जो हमारा कॉल सेंटर का नमबर है नीचे कॉल सेंटर के नमबर आप दिये गहे हैं आप वहाँ फोन करके और भी इंफमेशन ले सकते हैं या जो हमारी वेब स attitude सा तो फ्रेंट दीजे मुझे इजाज़त हम आपसे मिलेंगे अपने एक नए फ्लाइट में नए वीडियो के साथ तब तक आप अपना बहुत बहुत ख्याल रखें और हाँ अगर आपको ये फ्लाइट अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करना लाइक करना और कमेंट करना बिल्कुल न भूले तो हम आपसे मिलेंगे अपने एक नए फ्लाइट में नए वीडियो के साथ तब तक आप अपना बहुत बहुत ख्याल रखें बिकज आप ही पिलन है सान्विय स्टेट के इन फैक्ट मैं तो ये बोलूँगा आप ही सान्विय स्टेट है आप हैं तो हम हैं थैंक यू